Hey guys, good evening and welcome to Devbhoomi Career Point. आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। एक बार फिर से आप सभी लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार, पहला प्रणाम। तो फटाफट रिवीजन क्लास में दोस्तों आपका जो अपकमिंग एग्जाम है 14 जुलाई उत्तराखंड PCS प्रारंभिक परीक्षा, उसके लिए 2023-24 के महत्वपूर्ण इंडेक्स और रिपोर्ट्स की ये वीडियो में लेकर आया हूं। और फटाफट क्विक रिवीजन इसमें करेंगे दोस्तों, और केवल उन्हीं इंडेक्स और रिपोर्ट्स को मैंने इसमें शामिल किया है जहां से एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। फालतू इंडेक्स और रिपोर्ट्स को भी आपको याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो मेन मेन इंडेक्स होते हैं या इंपोर्टेंट रिपोर्ट्स होती है वहीं से आपका एग्जाम में एक या दो प्रश्न इस टॉपिक से निकल के आता है। अब देखने वाली बात है कि 14 जुलाई वाले एग्जाम में कितने क्वेश्चन आपको यहाँ से मिलेंगे, तो फटाफट रिवीजन करेंगे। जिनका एग्जाम है उत्तराखंड PCS प्रारंभिक परीक्षा का, उनके लिए GS की टेस्ट सीरीज एप्लीकेशन स्टोर पे अभी भी इनरोल कर सकते हैं। 10 के 10 GS के पेपर आपको मिल जाएंगे। एग्जाम से पहले लगा के जाएंगे तो निश्चित बेनिफिट मिलेगा। बाकी ये करंट अफेयर्स का कोर्स है भाई, आप उत्तराखंड UKSSSC Group C की तैयारी कर रहे हो या उत्तराखंड PCS के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या आप सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो आपके लिए करंट अफेयर्स का कोर्स बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें हर महीने उत्तराखंड और नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज को अपलोड किया जाता है। और सबसे अच्छी बात इस कोर्स की, ये करंट अफेयर्स का कोर्स एक ही बार आप लेंगे, उसके बाद लाइफ टाइम इसका एक्सेस है, ठीक है। और वो भी बिल्कुल बोल सकते हैं कि बहुत ही वैल्यूएबल प्राइस पे आपको ये मिलेगा। बाकी जिनका भाई उत्तराखंड पुलिस सब इंस्पेक्टर का एग्जाम होगा, जो एसआई की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक कॉम्बो कोर्स आज मैंने लॉन्च कर दिया है, जिसमें आपको ओनली 599 में कंप्लीट हिंदी का कोर्स प्लस 15 हिंदी के फुल लेंथ practice sets available कराए गए हैं। 15 पूरे पेपर होंगे जिसमें एक पेपर में 100 क्वेश्चन होंगे, साथ ही हिंदी का कंप्लीट सिलेबस जो कि UKPSS ने दिया एसआई के लिए, 100 नंबर की हिंदी है, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो आपका देखिए इतने कम रेट में आपको पूरा complete syllabus plus test series आपको प्रोवाइड करवा दी गई है। तो जो भी एसआई वाले कैंडिडेट है इस कोर्स को परचेज कर सकते हैं। चलिए अब सीधे आते हैं आज के टॉपिक पे, देखेंगे 2023-24 के प्रमुख सूचकांक या रिपोर्ट को। केवल देखिए जो महत्वपूर्ण है उन्हीं को मैंने इंक्लूड किया, फिर मैं आपको बता रहा हूं। सबसे पहले इसमें शुरुआत करेंगे भैया आपका विश्व प्रेस फ्रीडम इंडेक्स से, ठीक है, यानी कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। तो सबसे पहले जो वर्ल्ड जो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स है 2024 का, इसमें जो भारत की रैंक रही है वो 159 भी रही है। हालांकि उतनी अच्छी है नहीं रैंक, बट आपको तो केवल यहाँ पे फैक्ट याद रखना है कि भारत की रैंक इसमें कितनी है, 159 रैंक है, ठीक है, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स। थोड़ा देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होंगी तो उनको मैं डिस्कस करूंगा, ज्यादा लंबा सेशन मैं करूंगा नहीं, क्योंकि फटाफट रिवीजन क्लास है भाई, तो इसलिए ज्यादा लंबा करना इसको ठीक नहीं है। हाँ, प्रेस फ्रीडम जो है भैया, इसको जो जारी करती है संस्था वो है आपके रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ठीक है, इसको एक संस्था जारी करती है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर। और भारत की रैंक एक सौ उनसठवीं रही। पहले नंबर पे इस पे रहा भैया नॉर्वे, नॉर्वे। दूसरे नंबर पे इस पे जो कंट्री रही वो थी डेनमार्क। एंड तीसरे प्लेस में जो टॉप थ्री कंट्रीज हैं उनकी बात कर रहा हूँ, तीसरे प्लेस में रहा स्विट्जरलैंड। यानी कि यहाँ पे प्रेस बिल्कुल फ्री है, ठीक है। और भारत की अगर 2023 की रैंक की मैं बात करूँ, ये 2024 की है, तेईस में भारत की एक सौ इकसठवीं रैंक थी। चलिए आगे बढ़ेंगे। ग्लोबल जेंडर गैप 2024 में भारत की रैंक क्या है? तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, इसमें ये देखा जाता है कि जो जेंडर है यानी कि महिला पुरुष के जो काम करने का तरीका है, एजुकेशन है, और समान काम के लिए समान उनको यहाँ पे वितरण हो रहा है नहीं पैसे का, सैलरी का, यानी कि स्त्री पुरुष की समानता कितनी है या कितना गैप है उनके बीच में, इससे संबंधित ये रैंक होती है। और इसमें 2024 में भारत की जो रैंक रही भैया वो एक सौ उनतीसवीं रही, ठीक है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में भारत एक सौ उनतीसवें स्थान पर रहा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या रही? तो देखिए पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में दो तीन चीजें होती हैं, अलग-अलग होती हैं। एक तो इसमें क्लाइमेट चेंज वाला जो रैंक होता है वो भी होता है। दूसरा इसमें आपका पर्यावरण से संबंधित आपका जो पर्यावरण के लिए आपने कितना ज्यादा यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया है, ठीक है, यानी कि क्लाइमेट चेंज का भी देखा जाता है इसमें, और साथ ही पर्यावरण को बचाने के लिए कितनी चीजें हुई हैं वो भी देखा जाता है। तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 पूछा जाता है तो भारत की रैंक है एक सौ छिहत्तरवीं, ठीक है, वन सिक्सटी, वन सेवेंटी सिक्स। अगर यहीं पे क्वेश्चन बनता है कि जलवायु परिवर्तन, ठीक है, जलवायु जो पर्यावरण मतलब क्लाइमेट है पर्यावरण का, तो क्लाइमेट चेंज में भारत की जो रैंक रही पर्यावरण के लिए कितनी रही, तो एक सौ तैंतीसवीं, ठीक है, वो कितनी रही, एक सौ तैंतीसवीं, ध्यान रखेंगे। और पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2024 में जो टॉप कंट्रीज है भाई वो है तीन। सबसे पहली जो कंट्री है एस्टोनिया है, ठीक है, सेकंड नंबर की जो कंट्री है वो लग्जमबर्ग, हालाँकि बहुत छोटे-छोटे देश हैं। एंड तीसरे प्लेस में जो है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में ये देश है भैया आपका जर्मनी, ठीक है, जर्मनी भी काफी कॉन्शियस रहता है, आपने देखा होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगली देखिए जो है इंडेक्स काफी महत्वपूर्ण है, वैश्विक शांति सूचकांक 2024 में भारत की रैंक है। देखिए ग्लोबल पीस इंडेक्स, ठीक है, तो ग्लोबल पीस इंडेक्स में भारत की जो रैंक रही भाई 2024 में 116वीं रैंक रही। अगर वही क्वेश्चन बनता है 2023 में भारत की रैंक क्या थी, तो भारत की रैंक 126वीं थी, यानी कि 10 रैंक का इजाफा हुआ है भारत की रैंक में। इसमें ये देखा जाता है कि किसी भी देश में जो रहने, जो सोशल सिक्योरिटी है कैसी है, और जो घटनाएँ होती हैं या आर्मी का जो इन्फ्लुएंस है कैसा है, तो शांति कितनी है किसी भी देश में, ठीक है, उसके बिहाफ पे ये आपका इंडेक्स बनता है वैश्विक शांति सूचकांक। इसमें जो टॉप थ्री कंट्रीज हैं उसमें पहले नंबर पे है भैया आपका आइसलैंड, ठीक है, दूसरे नंबर पे जो कंट्री रही वो रही आयरलैंड, और तीसरे नंबर की जो कंट्री रही इसमें ऑस्ट्रिया, जहाँ पे अभी प्रधानमंत्री मोदी जी भी गए थे ऑस्ट्रिया में।
नॉट ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ऑस्ट्रिया है। तो यह वैश्विक शांति सूचकांक। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2023। देखिए जो 2023 या 22 मैंने लिखा तो वो रिपोर्ट्स हालांकि 24 में ही आई है, लेकिन उस वर्ष के लिए आई है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना आपने। तो करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2023 में बस भारत की जो रैंक रही भाई वो आपकी रही 93वीं, ठीक है, तिरानवीवा भारत का स्थान है, अब ध्यान रखेंगे। इसमें ये देखा जाता है कि किसी भी देश में करप्शन का जो लेवल है क्या है, कितना ज्यादा करप्शन है, कितना कम है। तो टॉप थ्री कंट्रीज जहां पे करप्शन सबसे कम है, तो टॉप थ्री कंट्रीज जो रहे, सबसे पहला इसमें डेनमार्क है, ठीक है। देखिए आप स्कैंडिनेवियन जो कंट्रीज हैं वो ज्यादा टॉप में ही रहती है हमेशा। सेकंड नंबर पे फिनलैंड है, ताकि तभी तो ये खुशहाली में भी टॉप में रहते हैं। और तीसरे प्लेस में जो है हमारा ओशियन वाला है न्यूजीलैंड कंट्री। तो भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में भारत की rank 93, top three Denmark, Finland and New Zealand. अगला जो रैंक है बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, मानव विकास सूचकांक 2022 के लिए, 23 के लिए जो रैंक आई है 24 में आई है, ये रैंक 24 में आई है, लेकिन ये 22 के लिए है, ठीक है, ध्यान रखेंगे 2022 के हिसाब से है और 24 में भी आई है। रिसेंट रिपोर्ट में एचडीआई जो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, इसमें भारत की जो रैंक रही भाई वो 134वीं रही, बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखेंगे। भारत का जो प्लेस रहा एचडीआई में एक सौ चौंतीसवां रहा, पहले प्लेस में इसमें स्विट्जरलैंड रहा, दूसरे प्लेस में इसमें नॉर्वे रहा और तीसरे प्लेस में इसमें रहा भाई कौन सा, आइसलैंड, ठीक है। तो ये तीन देश है टॉप थ्री। अब देखिए मानव विकास सूचकांक एचडीआई जो है तीन घटकों पे बनता है। सबसे पहले शिक्षा, जीवन स्तर और इसमें होती है आपकी जीवन प्रत्याशा, ठीक है। तो जीवन स्तर का मतलब पर कैपिटा इनकम हो गया, जीवन प्रत्याशा का मतलब स्वास्थ्य हो गया और शिक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा और पर कैपिटा इनकम से एचडीआई बनता है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को डेवलप करने वाले जो इकोनॉमिस्ट थे इनका नाम था महबूब उल हक, ठीक है, ये भी पूछ लेता है कई बार, महबूब उल हक, ठीक है। और भारत की रैंक कितनी रही इसमें, 134वीं, ध्यान रखेंगे 2024 में जो रिपोर्ट आई है 22 के लिए। लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक कितनी रही, देखिए 2022 की रिपोर्ट अभी आई है 24 में, और इसमें बताया गया कि लैंगिक असमानता सूचकांक यानी कि लिंग के आधार पर जो असमानता होती है उसमें देश की जो रैंक है 108वीं है, ठीक है। भारत में कौन, भारत की कौन सी रैंक है, 108वीं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, देखिए विश्व खुशहाली सूचकांक 2024 में भारत की रैंक यानी कि वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स है। तो वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स देखा जाता है कि किसी भी देश में जीवन का स्तर कैसा है, रहन सहन और उसके साथ साथ स्वास्थ्य, शिक्षा, एचडीआई जिस देश का ज्यादा होगा ना, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ऑब्वियसली बात है उस देश, उस देश का जो हमारा प्रसन्नता सूचकांक होगा वो भी ज्यादा होगा, क्योंकि एचडीआई अगर ग्रोथ में है, तीनों चीज सही हो रही है जिस देश में, तो उस देश के लोग खुश भी रहेंगे। हालांकि अन्य घटक हो सकते हैं जिनकी वजह से आदमी खुश ना रहे। प्रसन्नता सूचकांक में ये भी देखा जाता है कि वास्तव में आदमी अपने जीवन में कितना खुश है संसाधनों के इतर, ठीक है। यहाँ पे जो हमारे जो भौतिक सुख है उनको भी अलग रखा जाता है, उसके हिसाब से भी देखा जाता है कि आदमी का वाकई में कितना प्रसन्न है। तो ये रैंकिंग आई भाई, इसमें भारत 126वें स्थान पे रहा खुशहाली रिपोर्ट में। और ध्यान रखेंगे इसमें भी जो टॉप थ्री कंट्रीज है, पहली रही इसमें फिनलैंड, ठीक है, फिनलैंड, दूसरे नंबर पे रहा इसमें डेनमार्क और तीसरे प्लेस में इसमें रहा आइसलैंड, ठीक है। और लास्ट नंबर पे इसमें रहा विश्व प्रसन्नता सूचकांक में अफगानिस्तान।
ठीक है, अफगानिस्तान के लोग खुश नहीं है भाई। विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या रही? तो वर्ल्ड डिजिटल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, तो इसमें भारत उनचासवें रैंक में रहा, ठीक है, ध्यान रखेंगे उनचासवें रैंक में। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है, वैश्विक भूख सूचकांक ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत की जो रैंक रही 111वीं रही, ठीक है, ये भी ध्यान रखिए, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत 111वीं रैंक में रहा। यानी कि आपको ऐसे भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं, अब भारत में 101 1 1, यानी कि एक ही आदमी को भूख लगी तीन बार, एक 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 आपको याद आ जाएगा, ठीक है। जलवायु परिवर्तन सूचकांक, देखिए अभी ऊपर मैंने क्लाइमेट चेंज वाली बात जो की थी ना, वो पर्यावरण के आधार पे की थी कि पर्यावरण में जो हमारे पर्यावरण संरक्षण में जो क्लाइमेट चेंज के लिए भारत का जो रैंक रहा वो कितना रहा, ठीक है, तो उसमें आपका पर्यावरण जो अनु प्रतिकूलता हो रही है इसमें एक सौ तैंतीसवां था। जबकि जलवायु परिवर्तन सूचकांक अगर पूछेगा, ठीक है, क्लाइमेट चेंज इंडेक्स, यानी कि क्लाइमेट चेंज के लिए देश ने कितना काम किया, तो इसमें जो भारत की रैंक थी भाई वो रही सातवीं। क्लाइमेट चेंज सूचकांक में भारत की जो रैंक रही सातवीं रैंक रही, ठीक है, इस चीज का ध्यान रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। चलिए आगे बढ़ेंगे। देखिए जलवायु परिवर्तन कैसे करेंगे, जलवायु परिवर्तन को कैसे रोकेंगे, एक साथ रोकेंगे, ठीक है। जलवायु परिवर्तन को कैसे रोकेंगे, एक साथ, एक साथ यानी कि सात आपको याद रहेगा, सातवीं रैंक है भारत की। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2024 में भारत की रैंक है। देखिए ऊर्जा संक्रमण सूचकांक क्या होता है कि जो देश है आज की दौर में, वो देश कितना रिन्यूएबल एनर्जी पे काम कर रहे हैं और कितनी ग्रोथ है वहां पे, लाइक विंड एनर्जी हो गई, सोलर एनर्जी हो गई, ठीक है, उसके अलावा अन्य जो एनर्जी के स्रोत होते हैं जो रिन्यूएबल है, तो उसके आधार पर रैंकिंग आती है और भारत की इसमें रैंक रही तिरसठवीं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, ग्लोबल पेंशन रैंक 2024 में भारत की रैंक। तो ग्लोबल पेंशन रैंक का मतलब होता है कि किसी देश में जो पेंशन देने का ढांचा है वो कितना ज्यादा डेवलप है या किस प्रकार का है, तो भारत की जो इसमें रैंक रही पैंतालीसवीं रही, ठीक है, ग्लोबल पेंशन रैंक में। चलिए आगे बढ़ेंगे। हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट में एशिया की बिलियनियर सिटी पहली बार कौन सी बनी? तो हुरुन ग्लोबल रिच लिस्ट में एशिया की बिलियनियर सिटी बनी है 2024 में मुंबई सिटी, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुंबई सिटी। आप देखिए मुंबई को भारत की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, जीएस का पूछ लेता है। भारत की जो इकोनॉमिक कैपिटल है वो किसे कहा जाता है? वैसे तो कैपिटल दिल्ली है, लेकिन आर्थिक राजधानी जो है मुंबई है। दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी रही 2023-24 में? तो दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी रही भाई दिल्ली, ठीक है। जो रिपोर्ट आई थी हमारी ग्लोबली रिपोर्ट, इसमें बोला गया कि दिल्ली जो कैपिटल है ये सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड कैपिटल है। दुनिया का सबसे महंगा शहर कौन सा बना? देखिए रहने के लिए, रहने के लिए जो है दोस्तों सबसे दुनिया का जो सबसे महंगा शहर है 2024 में, ये है सिंगापुर शहर, ठीक है। यहाँ पे लिविंग स्टैंडर्ड के हिसाब से जो रहन सहन है, एक्सपेंसेस हैं, वो सबसे महंगे हैं सिंगापुर में।
एफडीआई हासिल करने में भारत की रैंक कितनी रही? तो एफडीआई में जो रैंक हासिल करने में भारत की रैंक रही, पंद्रहवीं रैंक रही भाई। इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट भी। एफडीआई का मतलब होता है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, यानी कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में भारत भारत के पास कितना प्रत्यक्ष विदेशी निवेश आया उसके आधार पर रैंक आती है। यानी कि भारत में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जो इन्वेस्ट किया जाता है, ओवरऑल देखा जाए तो विश्व में पंद्रहवें नंबर पे भारत उस मामले में, ठीक है, पंद्रहवें, ध्यान रखेंगे। और इसी में दोस्तों हाल में ही देखिए भारत का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर कौन सा देश बना? ये क्वेश्चन अभी मैंने आपको करंट अफेयर्स महाकुंभ में कराया था मई वाले में। अब भारत का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर बन गया है चीन, पहले अमेरिका था, ठीक है। चीन लगभग 118 बिलियन डॉलर के साथ टॉप में आ गया। चीन के साथ भारत का जो ट्रेड है वो 118 बिलियन डॉलर का हो गया है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ठीक है, लास्ट है। इसके बाद देखिए एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, सिपरी जो कि रिपोर्ट देती है सैन्य संबंधी, ठीक है, हथियार संबंधी। तो सिपरी की जो रिपोर्ट आई ना, सिपरी रिपोर्ट में ये आया है कि भारत जो है, भारत दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश है, ठीक है। क्वेश्चन बनेगा अगर सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार इंपोर्ट करने वाला देश कौन सा है, तो ये भाई भारत है, ठीक है, भारत है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखिए दूसरा जो पॉइंट है ध्यान रखेंगे, विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता कौन है 2024 में? तो विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता कौन हो सकते हैं, आप सभी को पता ही है दोस्तों, मित्रों, ठीक है, तो यानी कि नरेंद्र मोदी। तो नरेंद्र मोदी विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता हैं 2024 में, और तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने वाले पहले देश के गैर कांग्रेसी ये हमारे लोकसभा सांसद भी हैं, ध्यान रखिएगा, वाराणसी सीट से अभी सांसद हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, अभी मैंने सिपरी रिपोर्ट बताई कि भारत जो है परमाणु हथियार का सबसे, माफ कीजिएगा, भारत जो है हथियारों का सबसे बड़ा आयातक देश है, और परमाणु हथियार जो है सबसे ज्यादा किस देश के पास है, अगर क्वेश्चन बनता है, परमाणु हथियार सबसे ज्यादा 2024 में रूस के पास, ठीक है, ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। परमाणु सबसे ज्यादा परमाणु हथियार वाला देश है रशिया 2024 में। और एक और महत्वपूर्ण पॉइंट इसमें नोट करेंगे आप सभी लोग, सैन्य मामले में जो भारत की ताकत है विश्व में कौन सी है, चौथे नंबर में, ठीक है, सैन्य मामले में भारत की ताकत चौथे नंबर पे है, और इससे आगे जो है वो है यूएसए, रशिया और चाइना। सबसे पहले यूएसए, फिर रशिया, फिर चाइना। और सेना और हथियार खर्च करने में भी भारत जो है चौथे नंबर पे है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। सैन्य, जो सैन्य ताकत है भारत की चौथे नंबर पे है, साथ ही सेना और हथियारों पे खर्चे के मामले में, खर्चे के मामले में भी जो है भारत चौथे प्लेस पे आता है, ठीक है। इससे ज्यादा जो खर्चा करते हैं डिफेंस एक्सपेंडिचर वो यूएसए, रशिया और चाइना का है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जो बताना इसमें आवश्यक था। और इसके अलावा एक और यूनिवर्सिटी की रैंकिंग आती है, QS world ranking. QS world ranking में भारत के कितने कॉलेजों को जगह मिली, तो 69 कॉलेजों को जगह मिली, ठीक है। टोटल इसमें पंद्रह सौ उनसठ कॉलेजों को रखा गया था, जिसमें से भारत के 69 कॉलेजेस को इसमें प्लेस मिला। और भारत के संदर्भ में जो पहला कॉलेज टॉप में रहा वो रहा आईआईटी बॉम्बे, ठीक है, आईआईटी बॉम्बे टॉप में रहा इसमें, ये भी नोट कर लेना। तो ये था दोस्तों 2023-24 के कुछ महत्वपूर्ण इंडेक्स और साथ ही रिपोर्ट्स, ठीक है। और इतना भी आपने याद कर लिया ना तो एग्जाम में बहुत हेल्प हो जाएगी आपकी, मान के चलिए, इससे ज्यादा बाहर कुछ नहीं पूछता है वो, ठीक है। तो इसको एक बार अच्छे से देख लो भाई, अच्छे से रिवीजन कर लेना इस वाले टॉपिक का। बाकी मैं आपको जल्दी मिलूंगा दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जाने से पहले हमेशा की तरह बोलूंगा, अपने जीवन में कम से कम एक पेड़ लगाएं और लोगों को भी इसके लिए अवेयर करें। मैं आपको जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल देन अपना ध्यान रखें। जय हिंद, जय देवभूमि।